क्या इंसाइडर्स लगा है मोस्ट इंपोर्टेंट ओवर 18 ओवर दिया है आपे कप्तार ने और भाई यापे मैच फस गया 18-22 बनते हैं अरे भाई क्या कर रहे हूँ जाक मार दी भाई इन लोग ने फिल्डर्स ने गढ़े क्या बूलो यार मैं अब मैं आरे ऐसे मैच आरे मैं जिम्मेदार नहीं हो मजागरी कर रहा है मैं क्या ज़रूरती भाई ये थ्रो कर रही है कौन है भाई गढ़ा ही है हलो वल्केम बैग गाईज स्वागत है आप सभी का क्रूलिट 24 करियर बोड के एक और नए एपिसोड में तो लास्ट एपिसोड में गाईज हम लोग ने डेब्यू किया था यहापे IPL के अंदर और पहला मैच हम लोग जीच चुके थे लेकिन गाईज अपने रंस नहीं आयते पहले मैच में तो यहापे गाईज हम लोग आज चुकर दूसरे मैच में और भाई बहुत लाइक कम हमने रंस बना पाए थे बल्ले बाजी में भी तो चले सिक्का उचला जा चुका है सामने कप्तान राजस्थान के बित्वी शौख टेंस की बाग है और यहापे राजस्थान इस टॉस चीत लिया है डस्टी पिच है तो पहले गेद बाजी करेगी यहापे राजस्थान की टीम तो चले गाईज पहले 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 को टोटल सेट करना है यहाँ पे और उसके बाद फिर उसको करना है डिफेंड और यह गाईज होने वाला है डे में मैच पूरा पूरा डे मैच होना है तो भाई सेकेंड रिम और तो मुश्किल होगा है लोको लेट सी पढ़ यहापे चलिए ओपनिंग करने आज चुके हम फिलाल केर राहुल के साथ आज वाई थोड़ा समाल के किलना है चलिए पहली केद कौन डालेगा फ्रेंट बोल्ट या फिर कौन नई गेद यहापे सी गुड़े कोई नई गेद बाद से उनके हाथ पे दी गई है यहापे फीड़ आप देख सकतो सीली बीड़ पहली गेद लेट गेद बड़ी है डिफेंस और प्रत्री शॉइक तो बगल में लगे हुए है कफिट से लेट गेद आएगी चलीज़ बाद लेट गेद आई है और वहाँ पे फिलिक किया है शॉट फाइल लेकी तरफ लेकिन हलका साथ सुट कर लेकी तरफ गई है गेद दो की माँग है ती मिल जाने चाहिए यहापे बहुत जाएंगे बड़ी है रणिक विकेट्स और तीर रण चुरा लिए बड़े आसानी से थोड़ा सा मुश्किल लग रहा था लेकिन कर दिये वाई तीर रण नो रण आए है यहापे और तूसरी केंद आई है स्ट्राइक दिया है यहापे केल राउल ले पहली दूसरी केंद यहापे शौट डाली है अपने को रणिट फोड़ा सा टाउन चल रहा है भी बड़ाना पड़ेगा क्योंकि यार पावर प्ले है छे ओबर के बाद फिर दिक्कात होगा अपने को रंस बनाने में भाई जबर्दस्ट दूसरी केंद भी बहुत तगड़ी थी यहापे शौट बॉल डाली थे और तीसरी और भी तगड़ी डाली है यहापे केंद बाज ने उपर रक्की जबार गेन थोड़ा चकमा दिया भाई पता नहीं क्यों मुश्किल होगा यहापे गिंद बाजी में तीसरा ओवर लेगे ओके यहापे ड्राइव के लिए पॉइंट के आथ में जाएंगे किया राहूल पहुंच जाएंगे एक और बढ़िया सिंगल भाई ड्राइवस नहीं आ रही है मेरे बले से मता नहीं क्यों कर्neक्ट हो नहीं रहा है वो पावर और टाइमिंग नहीं मिल रही है मुझा भी फार्म खराप्तु नहीं हुग यार अपना 2.3 ओवर मात्रवाई 16 रन आए है यार क्या चल रही है एकाथ बढ़े शॉट्स लगाने ही पड़ेंगे अधरवाईस काम होगा नहीं फिर से शॉट ये दे स्लाइस किया है वहाँ पे पॉइंट की तरफ और टीप में फिल्टर मौझूद है तो वहाँ पे सिर्फ सिंगल मिलेगा सिंगल डबल से कैसे काम चलेगा बहुत बूरी आला त्यार तीन ओवर में 23 रन है उसमें भी लाइक एक दो बड़े शॉट्स पिछले ओवर में केल राउल ने खेले है हमारे बल्ले से तो एक भी बड़े शॉट्स अभी तक आए नहीं है मुश्किल पेच अगाई जी है लग रहा था शुरू आपकी थोड़े सा बड़े रंस बनाऊंगा लेकिन भाई ये मुश्किल पेच है तो थोड़े सा अकॉर्डिंगली अपने को बल्ले बाजी करनी पड़ेगी अभी स्पिनर्स आएंगी तो और तो लाइक मुश्किल होने वाला है शली एचा शॉर्ट है लेकिर भाई डीप एक्स्टोर कवर्ण वापस आजाओ वाई रनाउट नहीं हो रहा है थोड़ा सा रुक के अराम से खेल ला है दो गेदे डोट है ये वाई दबाओ आ रहा है वाई अपने उपर नो गेदे छे रन मात्र ओके एक और डोट तीन डोट लगातर इस ओवर है चोथा ओवर है उसके बाद मात्र दो ओवर है पार प्ले के रन्स नहीं है दसगेदे लाइक में खेल चुको मात्र छे रन है वाई ये तगड़ा शॉर्ट है वाई सामने मारा इस बार टाउन दा ग्राउड एकदम स्ट्रेट शॉर्ट लेकिन चौकार तब भी नहीं आएगा मात्र दो ही मिलेंगे प्रेशर तो चलिए रिलीज नहीं होगा लेकिन थोड़ा सा अलकर सा कॉन्फिदेंस ज़रू है ये थोड़ा सा लाइक मेडल किया है शॉर्ट इस बार और यही चाहिए अपने को कुछ गेंदे मेडल हो उसके बाद लाइक कॉन्फिदेंस वापास आए हमारा चलिए अच्छी शॉट है ये इस बार बढ़िया ड्राइव कवर्स की तरफ लेकिन भाई बहुत स्लो आउट फीन्ड है और मात्र तीर रंद मिलेगे आपे चलिए फिल्वें टाइम लगारे पहुच जाएंगे तीर रंद चुरा लिए आपे ओके पहुच रहे हैं कि हम ओ भाई यार क्लोस कॉल है ये लेट्सी क्या हुआ है क्या बल्ला पहुच गया था भाई पता नहीं भाई मुझे बच्च गया भाई बाल बच्चे है अब रं नहीं लेना भाई दो के दो ही रखेंगे तीन नहीं चाहिए मुझे एक्सवा रं के चक्कर में बाल बच्चे हैं भाई साब मुझे भाई ओके मैं समझ गया बाद में शायद वो हाथ लगा लेकिन पील्स नहीं गिरी नीचे इसलिए वो हम बच गया दर्वाइस बहुत क्लोस कॉलता ही है कैमरून ग्रीन शुर ये गिंद बाजी में बहुत दबाओ यार 12 में 11 90 के स्ट्राइक डिट से खिलना हूं लिट्रेली में चार ओवर हो चुके है ये शौट अच्छा आया है लेकिन सीधा कवर्स के हाथ में फ्रंस रही मिलेंगे क्लियर करना होगा ये किसी भी तरीके से इनर फील्ड को बढ़ा शौट का ट्राइ करें क्या स्लोट में गेज बहुत उपर मारा है दूरी कितनी प्राप्त है पता रही चलिये लेकिन और वाउस चौका मिल जाएगा दबाव था बहुत जारा और वहाँ पे स्वावएक था कि ये शौट खेलना ही है चान वूच के खेला है बड़ा शौट डिस्टेस ज़रूर जादा नहीं मिली लेकिन सरकल में थे सारे फील्डर उसका फाइदा मिला है और जस्क्लियर किया है शौट को बिट्वी शौट अलका साथ टीप में बेज़ तो तो आप पीछे बेज़ तो है फील्डर को अभी जानते हैं आपे प्रयास किया जाएगा बड़े शौट्स का यह गलत शौट है यहाँ पे चिनाओ गलत है शौट का फिलिक कर सकते लेक साइट पर पहतर होता वाँ पर देखना होगा गेंद की मेरिट के साब से खेलना होगा अपने को चले एक और अच्छे गेंद कैमरून गेंद के साथ पीट करते हो एक और बढ़िया गती देते हो यहाँ पर दूर रखते हो पर ले बाद से रेंज में नहीं दे रहे गेंद वाजी यहाँ एक और बढ़िया गेंद लेकिन इस बार लो बोल होगी सर्प्राइसिंगल अच्छ ओवर डाल देते हैं पर यहाँ पर गलती हुए थोड़ा सा पैर बाहर निकला है कैमरून ग्रीन का चुले बढ़ा शॉट का मौका और यह शॉट भाई लगाना पड़ेगा करनेट करना पड़ेगा किसी तरीके से फ्री एट है कर दिया है करेक्ट याँवे फ्री एट के एट और सीलक एक्सा कवर्स की उपर से केन को बाहर किया है तरसक धीरगा के अंदर डिलीवर स्टैंड डिलीवर सिज़ा स्टैंड्स में सबस्ट शॉट इंसाइड आउट ओवर दे कवर्स जबरत चक्का यहाँ पे कॉन्फिडेंस अब थोड़ा सा वापस आया है इस शॉट के साथ चली अंतिम कीद है इस ओवर की कैमरों की गार डाले गए लास्केन चली फिट से शॉट अच्छा है करेक्ट भी किया है टाइमिंग बढ़िया कैप में एक्स्टो को फीड़र पहुंच रही पाएगा और मिल जाएगा चोका बड़ा ओवर आता हो यहाँ आपे कॉन्फिडेंस देकिद जाएगा अपने को जबर शॉट यह देके मिडल किया बैट से पैतरी इन टाइमिंग और बढ़िया चोका लास्ट केन यापे स्ट्राइक लास्ट गेन मिलिये केल राउल चार गेने डॉट के लिए और मात्र एक सिंगल डॉट्स लाइक ज़ादा खेल रम लोगे ने यापे 6 ओवर मात्र 46 रहन है रन गदी को यापे बनाना होगा थोड़ सा क्योंकि रन्स नहीं आया है ज्यादा पावर प्ले के अंदर थोड़ सा स्लो तो है पिच बट रन्स अपने को तब भी बनाने पड़ेगा क्योंकि बाद में हो सकता है बैटर हो जाए ग्राउन बट एक चीज़ अच्छा है कि यहाँ पे डिव फेक्टर बिल्कुल ली आगा क्योंकि रात में मैच रही है पूरा डे अन्डे मैच है तो जादा लाइक फर्क पड़ेगा नहीं तो अगर और स्लू हुआज के बाद पिच तो और लाइक बैटर रहेगा अच्छे नहीं लग रहे लेकिन कुछ बड़े शॉट्स और हम कबर अप कर सकते हैं बाद में तो ना बड़िया शॉट्स था यहाँ पे चौका रोका स्टंप ने दो बार यह दूसरी बार हुआ है गड़ित सिंप्ली उपर रखी जा रही यहाँ पे यॉरकर लेंद पर गेंद और बढ़िया तरीके उसको ड्राइब भी किया था और वहाँ पे स्टंप्स ने रोके हैं शॉट्स को चलिए अच्छा शॉट है दूर रही कि एक सो को उसको फीडर से स्पार मिल जाएगा चोका बड़िया शॉट अच्छी टाइमिंग और कोई गलती नहीं करी वहाँ पे फुल फेस खुला पल्ले काई देखिए अंदर आत करी है गेद लेकर अंपायर ने यहाँ पे नकार दिया अपील को क्या रीव लेंगे यहाँ पर प्रतिशो कप्तान ओके रिफर किया आपर थर्ड अंपायर को क्लोस कॉल है मुझे भी लग रहा है क्लोस है काफी पिचिंग आउटसाइड है ओ इंपैक्ट बाहार है पाल बा खिना है अपने को आठ में सत्तर लगा चुकी एलेस्टी और और बड़े रंस्टी है थोड़ा सा पार्टर्शिप यह लंबा यह बड़ा शॉट है सामने की तरफ फीटर मौचूद है सिंगल में लेगा लॉंग ओफ की जिश्वा में कुछ ओवर्स को टार्गेट करना अगर यह मैच जीतना चाहती है और फिर से बड़ा शॉट का प्रियास फिर से करेक्ट नहीं कर पाएं कैमरन ब्रीन चानते हैं चेंज और पिसकस तरीके से करना है इस पिछ पे होम ग्राउंड सावाई मान सिंग स्टेडियम और आर्का तो पहतर जानती है यह आपर एलेस् यह एलेस्टी को तो कि दूरों ही बल्ले बादों ने स्लो के लिए पारी उच्छालिया बड़ा शॉट पुल किया है थलका सा शुफल करके रिस्क तैस शॉट में लेके वो रिस्क उठाया और फाइनली यह रिवोर्ड मिंता हो और बाउस्चों का इसको अलेकी तरफ यह देगे थोड़ा सफल किया उस्टम पर और उतना जादा बाउस्था रही है सुकेन पर लेकिन तब भी हैलिविशन प्राप्त किया है बनाया शॉट को बड़ी अचौका दो गेदे और है उपर करेंगे गेद बाजी कैमरों ग्रीन तो सामने खाएंगे डाउद अग्राउंट चक्का एकदम सीधा बोला किस सर की उपर से यह देखिए मौका देंगे तो फिर यहाँ पे छोड़ेंगे नहीं कैमरों ग्रीन लेंथ की एद और उपर की तरफ वो ही फुला लेंथ मौका होता नहीं है आपे पल्ले बास के लिए फ्री हिट गेंद रही है शॉट की उच्छाई और लंबाई देखिए वाई जबर दशॉट 9.5 ओवर तेरासी रन लास्ट गेद इस ओवर की लेट सी क्या फिर सूपर डालेंगे कैमरों ग्रीन शोटी गेद पॉइंट के आप में जाईगी ज़रूर प्रियास था वहाँ पे अपर कट का कैनेक टुवारे बड़ सिंगल के साथ स्ट्राइक रखे अपने पास अगले उबर में दस में चौरासी चलो लगा दी है और अगले दस ओवर अभी तब विकिट नहीं गिरा है सबसे बढ़िया चीज़ यह है लखनव के लिए सीधा गेंदे ट्राइब करने का प्रियास सीधा फिल्टर के हाथ में अच्छी गेंदे आकास दीप की है बढ़ा शॉट खेल सकते क्यूंकि कवर्स और मिड़ॉफ अंदर है और अगर अंदर होगा तो यहां पर हूपर्स उसके केला जाएगा शॉट फ्रेट चक्का और अगर शॉट जगा बनाई रूम बनाया और पहतरीन पावर्फुल हिट यह देखिया है वाड़ शॉट क्योंकि वापर फीटर थे ऊपर तो क्लियर किया हो आपर अटालिस पे दूर अनमातर दूर है अपने पहले पचास से करियर मोड के लाइक आईपियल में ओ नहीं यार इंतजार करना होगा वो पचास के लिए जबर रसगेद आकास दीप एक्सपेक्टेड नहीं था कि इतना ज़ादा सीम और स्विंग प्राप्त करेंगे हमा में लेराएगी इंद को सीधा फुलर लेंड सीधा टंडे पे गलिये जाके आपस्टम पे निराश स्किप करेंगे गाईस यहां पे 50 को मिस किया है और साधा लाइक मैं उस चीज़ को अब सोचना नहीं चाहता उसीधा गेंदवाजी फोकस करेंगे हैं अगले मैच के लिए लाइक वेट करना पड़ेगा लग रहा है 50 के लिए चलिए दस ओवर हो चुके और अब फिलाल गेंदवाजी दी जा रही है अपने को लास्ट मैच में भाई गेंदवाजी उतनी अच्छी हुई नहीं थी भाई 70-80 रन खाये थे शायद हमने मुझे एक्ज़ेकली याद नहीं लेकर आए थी तो 70-70 कुछ रन खाये थे मैंने अब थोड़ा बेतर गेंदवाजी कर रही है वो जिस मैच में विकर्स भी लेने और रन्स भी बचाने है चलिए साट में सोचीए अरार को फिलाल लेट सी क्या हम बढ़िया से चार ओवर डाल सकते हैं लेट सी पहली गेंद अच्छी डाली है दूसरी भी तगड़ी डाली है अंदर की तरजवार सीम पर आप्ट किया है हमने जेक रॉकेट सोला में बाइस बड़ा खेल रहे हैं बड़े शॉट लगाने का प्रियास है लेंद गेंद लेकिन हम डालेंगे इनको फोड़ा वैरी जादा करेंगे तो वहाँ पर आई थिक सो बच सकते हैं लाइक डैट प्रिडिक्टिबल नहीं हो रहा है अपने को अगर हम प्रिडिक्टिबल होते हैं तो फिर यहाँ पर भाई मार खा जाते हैं वेना मतलब के पिछली गेंद लैंद गेंद थी इस बार उपर डालेंगे थोड़ा लाइक डैट बड़ा शॉट के लिगा प्रियास लेकिन सीधा चाहेगी वहाँ कवर्स के हाप में तो यहां से बाहर निकालते हैं गेंद क्या देखते हैं बाहरी किनारा पकड़ सकते हैं ओ पकड़ा है बाहरी किनारा लेकिन एज भी मिल गई हो आपर बले बास को चलिए अच्छा ओवर चौका आया है लेकिन उतनी कर्विंसिंग तरीके से नहीं अगर फूर्ड अच्छा भी पॉइंट का फील्डर वाइड होता तो यहां पर शायद विकेट मिल जाती है अपने को पर किस्मत नहीं होती है तो फिर यही होता है स्वड़ी अंतिम गेंद इस पर रन नहीं देना है विकेट रिविव चाहिए मुझे अगर विकेट नहीं मिलेगा जब्रस गेट अंदर की तरव लहरा इस बार सीप रात किया है और यहां पर कोई मोकर एक कोकिट के पास जारोगो वापिश चप बिस पे वापसी हुई आप एक गेंद बाजी में पिछले मैच में भाई रन्स खाये थे बट यह देगो भाई मिस कर रही थी यार भाई मिस कर रही थी से रिव्यू क्यों नहीं लिया यार एक मिट मुझे ज़रा वो दिखना पड़ेगा लेट मी चेक बिगाई दिखते ज़रा बिगाई दिखते भाई लास्ट गेंगा पिचिंग ए लाइन इंपेक्ट ए लाइन बाट मिस कर रही स्टम को भाई साब यह विकेट था नहीं अपना लेकिन उसमें रिव्यू नहीं लिया उसमें मेरी गल्ती नहीं है बाट मिस कर रही स्टम को गर वो लेता तो बच जाता भाई दो विकेट और गेट चुके है पिसले ओवर में आपे मातर सिंगल मिलेगा क्या अलोट कर सकते हैं अब अर आर को क्या मातर तीन ही विकेट चाहिए अब अपने को जादा विकेट नहीं चाहिए और अभी भी लाइक हमारे पास आठ ओवर्स है एक और बढ़िया गेद आपे प्लम कराने का प्रयास है मेरा इसलिए मैं थोड़ा सो ऊपर गिदवाजी कर रहा हूँ पही लेकिन आइटिंग सो एक आद लेंद बॉल हम पटक सकते हैं इनको थोड़ा सा कन्फ्यूस करने के लिए या फिर वो बहारी किनारा वार बॉल क्या इंसाइडर्स लगा है आवाज नहीं आई है लेकिन शलिए कोई नहीं रीविव बरबाद नहीं करेंगे हैं एक और लैंद बॉल पटकते हैं इसी लैंद पे इसी लाइन पे ओ नाइस फ्लेक इस बार फ्लेक अच्छा किया आईडी फाइन फील्टर मौजू तो सिंगल मिलेगा यहाँ पे हालत कराब है फिलाल और दू अंक आसानी से ले जाएगी लखनौ क्योंकि अब कोई चांस जादा लग नहीं रहा है अगर कोई मैजिकल पारी ना खेले क्यों विकेट्स भी हाथ में नहीं है और ऐसा कोई बल्ले बाज नहीं है जो बदल सकता यहाँ से मैच बड़ से लिए अच्छा शोड है आपर सिंगल साथ फुरसा क्लोस कर रहे है शायद वो रन रेट बचाना चाहती आर-र और अगर यहाँ पर अच्छे रन से जीते की 40-50 तो लखनाउ के लिए बढ़िया यहाँ पर रन रेट अच्छा गासा हो जाएगा अंकि के साथ क्यों फिलाल टॉप पर जीटी चल रही है क्योंकि उसका रन रेट तगड़ा है तो अगर उसको पीछे छोड़ना है तो लखनाउ को यहाँ पर अपना रन रेट सुदार रहा है अच्छा इस बार क्रोस का कवर्स की उपर से जवर्स चौका चड़ दिया है वर बाउस पड़ चड़ी है यहाँ पर एक और ओवर दिया जा रहा है अपने को और अब कुशिश करें अपने को यहाँ विकेट निकाल लेगी मैरदो मैच के लाइक हम दाबिदार हो सकते हैं क्योंकि अर्टार्फ रन बनाए है एंड साथ में लाइक अगर हम दो या तीम विकेट ले ले लेते हैं तो फिर भाई पक्का है अपना मैरदो मैच पड़िया पर उन्ते से साट चीए है बन सकते है बड़ा शॉर्ट नीप में विटा बहुँ जोते एक और विकेटर भाई इसने प्रियास भी नहीं कर रहा है थोड़ा सा आगे आता फिर दोड़ते हुए तो शायद कैच हो सकता था खड़ा रहा अपनी जगा पे भाई क्या बुलू या रभी मैं थोड़ा सा कोशिश और काम हो जाता औरे भाई इंस या पे बाहरी किनारा लेकिन कैरी नहीं करेगा फीटर मौजू जरूर रवैकपर्ट पॉइंट पे पटसुना दूर कैरी करना बहुत मुश्किल काम है बाला शॉट फ्लिक किया है जाबर दस्त और चक्का मिलेगा इस बार आई क्या शॉट खेला है यार अब टेल आरार की अभी भी जीवित रखुए मैच में राजिस्थान रोयल्स को ओहो एक और बाला शॉट एक और बाला चक्का शायद गती को कंट्रूल करना पड़ेगा अपने को वरना मैच पलड़ सकता है अभी भी मैच खतम नहीं हुआ है एक और जबर शॉट ये देखिए प्रहार फिर से सामने की तरफ याँपे भाई विकेट्स चाहिए होगा यार इसका आकाश दीप तगड़ी हिट्स लगा रहे हैं याँपे ओके इस बाहर लग रहा है फिर से अच्छा शॉट है क्लियर हो ना हो जाए बचा लिया है चौका बढ़िया फील्डिंग डीप में भाई बड़ा ओवर आया है यह लास्ट ओवर देखते कप्तान देते हैं रही मुस्स इंपोर्टेंट ओवर इट्टींट ओवर दिया है याँपे कप्तान ने और भाई याँपे मैच फस गया अठाराव बत्तिस बनते हैं कुछ किया नहीं जा सकता अब बेसिकली रंस बचाने अपने को किसी भी तरीके से ओ माई गॉड पहली गेंड पर चौका है फील्ड तोलसा अतरंगी चाहिए अब आइधिक सो और खोलना पड़ेगा सारे फील्डर्स डीप में बेजने पड़ेंगे पहली गेंड पर चौका दबाओ डाला भाई हमारे उपर पहले बास ने यहां से मैच परणती है भाई जबर्दोस्ते मैच परणता है राजस्तान ने यह बैटर फील्ड है यहां से वाई यहां तो विकेट या फिर वाई सारी सारी डॉड गेल कुछ वैसा करना होगा चलिए यहां पर क्या विकेट हो सकता है हो जाएगा येस फाइनली अटेकिंग बर लिवास क्रूस का विकेट निकाल के दिया है और जबर्दस लाइक फील्ड वाँ पर सेट करी थी अपने लास्ट गेज पर और विकेट मिला है अपने को कवर्स के तरह वाँ फील्ड रखा हमने डीप में और वहीं शॉड खेला है और वहीं पकड़े गए क्रूस एक तालस में खेल रहे थे काफी लाइक जादा डेंजरस लग रहे थे यहाँ पर बड़ अब फाइनली जाना होगा यहाँ पर आउट हो जाएंगे फिनिश लाइन तक नहीं पहुचा पाए राजिस्तान को और अभी भाई गेम ओन है यह एक दो बड़े हिट्स और मैच लाइक वापस आ सकता है राजिस्तान की जोली में अपने को भुब अचाने यहाँ फिर ओल आउट कर दो इनको ओ नाइस बॉल सबर दसंदर आया पढ़ने के बाद थोड़ सा स्लोवर यहाँ पर चेंज ओप पेस और सामने तरह रही का आराम सिंगल चुरा लिया है क्रूशल टाइम लेकिन विगेट निगाला भाई अपने यह तगड़ा था मज़ा आ गया सामने तरह स्ट खेला है डाउन दा ग्राउड रुकुना चाहिए यह सिंगल से जादा नहीं होना चाहिए आप है यह बड़ यह फेल्डिंग और आकाश दीप कुछ इतना हो सकते हैं उस्ट्राइक उतना रखने ही कोशिश है क्योंकि यह कुछ बड़े हिर्स लगा सकते है वारबॉल थोड़ा सा और अंदर हो थी तो यहाँ पे सीधा डंडा ओड़ता बाल-बाल बच्चे है बहुत ज़ादा जबरस गे दिये सीम प्राप्त किया है चानते हैं कितना बाल-बाल बच्चे है हैंगर कर ओ बड़ा शॉट लेकिन नहीं सीधा ग्राउंडट जाएगा सिंगल ही आगा बड़ी ओवर जबरस ओवर यह अरे भाई क्या कर रहा हूँ कर लो भाई तुम लो कर लो नहीं कर नहीं यह कर लो पहले तुम क्या जरूरत थी भाई यह थ्रू कर रही कि कौन है भाई गधा ही है कहा थ्रू किया है गधे ने देखो तुम सला स्टम पे थ्रू कर देता कम से कम देखते बाई, दो वर बचे है रियान पराग करने है गिदमाजी मैं स्किप्ट तु नहीं करने वाला, कुछ भी हो सकता बाई 12 में किस चीए सामें के लाए चलो शॉट पकड़ो चाचा गें यहाँ पर रंस बचाओ बाई हर एक रं इंपोर्टेंट है रियान पराग भाई, एक विगेट ले लो यार मैंनों पूरा मैच बना दिया थैया फिरी फट्रण के चार रं दे रही है रिया इसने पकड़ो भाई, पकड़ो बहुत बढ़िया मैं फेकता हूँ, मैं फेकता हूँ बाई, ऐसी फिल्डिंग करने पड़ेगी जबड़ो उस तरीके से अपने को दोरन लेकिन आ गया है भाई, अठारा दस में अठारा भाई, मैं पूरी जान लगा दूँगा फिल्डिंग में भी और स्टम पे रहा हूँ, बढ़िया, बढ़िया नाइस बॉल, नाइस बॉल, यही चीए, यही चीए यही डालते रहो भाई, बस लास्ट ओवर अब बहुत इंपोर्टेट होने वाला भाई ओरे यार बड़ा शॉट आ गया यार यापे, कुछ नहीं कर सकते भाई, अब चौका आ गया है लाइक साइड पर क्यू डाली भाई साब गेन, बूरर आउफ साइड पर डालो भाई क्या जरूरत वाई लाइक साइड पर गेन करने की इजी चोका मिल गया यार वापे, वन बाउंस आब बोले यार अभी आठ में चाउदा वाई इजी बन रहे यार अब तो क्या दो बड़े एट्स कातम है मैच पकड़ लो भाई, पकड़ लो वस आकाश दीप को यार रखो और रखो और स्ट्राइक, 20 में 20 में खेल रहे है यही मारेगा, इसने स्ट्राइक ले लिए अगला ओवर तेज गीनवास को देना होगा कप्तान को, अधरवाईस स्पिनर को देके तो फस जाएगा, यह गलत है बाई, स्पिनर को देना ही नहीं चीएता है ओवर मेरे से 90 त उबर करा ले थे, इससे जदा लेक बैटर रहता पकड़ो पकड़ो बढ़ी है बढ़ी है, नाइस शे में तेरा, देखते किसको देते हैं, हैरी ब्रोक्स, ओके, ठीक है फिर और यहाँ पे शॉर्ट फाइनल लेक पर मैं लगा हूँ बढ़ी है डालना गेन, पकड़ो भाई पकड़ो भाई रन नहीं रन नहीं दो रहा है बस बढ़ी है नाइस डॉट गेन आई है, पाँच में तेरा, तीन गेन दो डॉट फिर एकात तो हुई जाएगी पढ़ी है यार, हैरी ब्रोक्स जबर्दस्त यार, मज़ा आगया एक नंबर भाई, एक और डॉट गेन, पढ़ी है शॉट बोल डाली है फिर से शॉट यार इतना शॉट नहीं डालना था ना, एक अलवी डाल चुके वैरी करो यार बार बार चौका आगया यार, हाँ पर, तीन में नो चाहिए राजस्तान, गो, लेट सी, क्या है री ब्रोक्स जोए डिफेंड कर पाएंगे और गैप में है, लेकिन फीटर बाई, बेख, फेक, फेक, फेक बढ़िया, बढ़िया, ठीक है, आकास दीप चलागे न, उफस्टाइक, ये लाइक बेटर है, बढ़िया है, हैंकर है, दूमें आट से ये, ये बॉल भाई बार निकाल दे बस बच जाएंगे बिदली, क्या मार दिया भाई, चोका नहीं, चोका नहीं, कम आउन, अरे यार, बचा लिए न, बस, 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 बच गया है, दूई रन आए न, क्या आया है, अब यार, एक में छे चाहिए बाई, चक्कर आमार दे लास गेंद पर, भाई, मैच ही पलण फाइनली यार, महनत रंग लेके आईए, मैच निकार भाई, ये इतना खतरनाक लाइक, लास्ट ओवर, मैंने कभी फील नहीं किया, चार रंज से जीत है भाई, एक तो अपने कंट्रोल में नहीं था, तो और लाइक ज़्यादा निक्कत था, बड़ एनिवेज, जीत गई ह लगनो याँ पे और अच्छी परफॉर्मेंस भी आई अपनी, लेट सी किसको मिलता है मैरदो मैच, अपने को मिला है वाह, क्योंकि दू मिकिट से और अर्टाली से रण, तोड़ा सा शॉट रहें के 50 से, बट भाई, पहला मैच, IPL के, लेस्गो बोईस और गल्स तैयार हो बाल-टो-बाल भाई आलत कराव हो रही थी, यू सट्रेली में के स्टेमेंट विट परफॉर्मेंस लाइक इस, वाट से और एंड गेम गोल है, आई इस वाट तो हैं तोड़ा से तोड़ा से तोड़ा से तोड़ा से ताम स्पेंड करूंगा मैं, वाल बी गुद आई तिक चलिए, मिलते हैं अगले मैच में, ओर राइट गाईज, ये रही गाईज समरी हमारे इस मैच की, 86 राहूल ने मराय थे भाई, लेकिन 48 अपने थे, और उसमें भाद भाई अपने 2 विकेट्स, most important 2 विकेट्स, रंस आये हैं, लेकिन भाई कुछ तुम्हें पता भाई कितनी फाल्तु फील्डिंग हुई है, तो उस बज़े से रंस आये, बड़ एनिवेस, थोड़ सो और गींदवाजी अच्छी करेंगे हम, और भाई बल्ले बाजी भी, बड़ यहाँ पे हग दी है, लेकिन राइस्टा रोयल है, अपनी बल्ले बाजी में, पट एनिवेस, यहाँ पे हम लूग जो है, आइधिंग सो टॉप पे हुआ जाने चीज़, लोग भाई फटा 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 भी इवार पॉइंट से बिल देख लेते हैं, और गाईज आप देख सकते हैं, यहाँ पे पॉइंट से बिल का हल, तो लस जी फिलाल जो है, वो टॉप पे चल रही है, क्य एंगले मैंच में, जी टी वर्सिस एलस जी के साथ, इस वीडियो को आपको पसान, उसको लाइक करिए, शेर के चैनल पर आपको सब्सक्राइब करिए, मिलते हैं बहुजल, तो जो ख्यान रख के अपना एंड, गुडबाई